नमस्कार, श्रीमेशी चंदा और गुपता पोलिग बासने रवदर की ओनाइट प्लासेट में आप सरी स्प्रेट का हाट इन अब इन बिटम्पर्ट कमपर्सरी वाजा संग्यान और समाज पर्ट चलिये के अंदरूर में और यूनिट आपकी सेके में बाशा का सो रूपया म प्रस्तावणा की दोड़ा नम पड़ेगे कि एक या एक से अधिक धोनियों के में इस घंड का निर्वाण होता है वो शब्दे कर रहता है और वासे के अधिक सार्त दोनी से निर्वान होता है और फारत होता है यह शब्त के मेरा औरे है को जो के बिना बहन और पुदिगर भूर्चेश वेप्वार्शनलर कोड़ मusteल लुवश है कि इतनु प्रकार के घ्यों के और जो उन शब्दों को इतने प्रकार से प्र्योग करना शीख जाएगा, उसके बहसा उतनी प्रभौज़़ सम्दे के पास जितने प्रपार से प्र कुदों गये समर्बना होती है शब्द के खिशिक्साइत देखिएगा से शब्दसे वाक्ये बनते हैं लेवाकично क्यों का लिए स्थ शब्द के प्रजा का कोई अर्थ नहीं पियुकू है कि शब्दों के बिना वाशा काकौ कोई अर्थ नहीं है? एंश बोलने मिशा लिखने के लिए बहशा का प्रयूग या जाता है देखेगा हिंदीजा अब है कि हिंदी बशा का शब्द मंदार विशा है कहीं प्रकार के इसे शब्दों का बोल बाला है जो हमारे हिंदी में पोला आजाती है और विदेशी शब्दों को, पुत्रगाली शब्दों को, फ्रांसिसी शब्दों को, इस सभी शब्दों को हिंदी में यूज किया जाता है, जिसका अर्थ, जो शब्द हम बोलते हैं, उन शब्दों का अर्थ कभी पुत्रगाली में, कभी चीनी में, कभी फ्रांसिसी भाषा इस बाषा में नहीं प्रकार के शब्दों का विचित्र और प्रभाव चोड़ने वाला प्रभाव चोड़ने वाला मिश्रन है यानि कि हिंदी बाशा में दूसरी बाशाओं को, हिंदी बाशा एक ऐसी बाशा है जो दूसरी बाशाओं की शब्दों को आत्म साथ करती है, दूसरी बाशाओं की शब्दों को आत्म साथ करती है, दूसरी बाशाओं की शब्दों को आत्म साथ करती है, यानि कि कहने का आर्ध उत्पत्ति व्कास और लूफ परदी दुए सुर्वन उसलीट है केले था, यह जो आपका टोपिक था, यह कंप्रेट हो और नेक्स के इन टोपिक के बारे में, हम नेक्स की बिलूम कोड़ेंगे, नसकी के पिश्टो.